अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम आपके साथ बहुत ही यम्मी और डिलीशियस सा एक डेजर्ट शेयर करने जा रहे हैं जिसका नाम है China grass cream pudding. बहुत ही यम्मी और बहुत ही मज़ेदार बनता है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए देखते हैं। तो हमने यहाँ सबसे पहले China grass को पानी में भिगो के रखा है। हमने यहाँ एक China grass का जो रेगुलर पैकेट होता है वो लिया है, उसे हमने 10 मिनट के लिए पानी में भिगो के रखा है। अगर आपके पास पाउडर है तो आप 2 टीस्पून के करीब पाउडर लें। हाफ़ टी स्पून इलायची powder, half teaspoon vanilla essence, 2 tablespoon nuts जो मैंने मिक्स नट्स कट कर लिए हैं कुछ इस तरीके से बारीक बारीक से देख सकते हैं। 3 टेबलस्पून हमने कस्टर्ड पाउडर लिया है और एक फ्रेश क्रीम का पूरा पैक लिया है जो 250 ग्राम है। साथ ही साथ हमने यहाँ मिठाई मेट लिया है, आप चाहे तो कंडेंस मिल्क भी ले सकते हैं। ये 400 ग्राम है, यहाँ हम पूरा ऐड करेंगे उसमें। अब हम क्या करेंगे, 1 कप दूध लिए हैं। ये China grass में हम पूरा 1 कप दूध ऐड करेंगे। साथ ही हम इसमें कस्टर्ड पाउडर ऐड करेंगे और इलायची भी ऐड करेंगे और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम 1 लीटर दूध लेंगे और दूध का बर्तन हम बड़ा लेंगे ताकि आगे जाके हमें उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐड करनी है। कुछ इस तरीके से हमने इसमें दूध लिया है और गैस को ऑन कर लिया है। अब हम इसमें हमारा जो China grass mix है वो ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद हमें इसे कंटिन्यूसली चलाते रहना है जब तक हमारा China grass पिघले ना। आप इसे कंटिन्यू चलाते रहे, आप इसे छोड़े नहीं। देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स करते हुए चलाना है, हमें इसे छोड़ना नहीं है जब तक कि China grass पूरा पिघल ना जाए, पूरा डिज़ोल्व ना हो जाए। देखिए दूध में अच्छे से बॉईल आ गया है और China grass हाफ डिज़ोल्व भी हो गया है। अब हम इसमें कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। अब हम यहाँ नट्स ऐड करेंगे जो हमने कट करके रखे थे और half teaspoon vanilla essence add करेंगे और फिर से हम इसे अच्छे से मिक्स करते हुए चलाते रहेंगे। हमें इसे और मिक्स करना है, हमें इसे तकरीबन और 1 से 2 मिनट के लिए अच्छे से पकाना है जब तक कि हमारे वो बाकी के China grass डिज़ोल्व नहीं हो जाते। साथ ही साथ हमारे नट्स भी पक जाएंगे।
तो इस स्टेज पे हमारा China grass डिज़ोल्व हो गया है और हमारे दूध को भी अच्छा सा बॉईल आ गया है। अब हम क्या करेंगे, गैस को स्लो करेंगे और हम इसे 5 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे पकते रखेंगे। आप ध्यान रखें 5 मिनट से ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है। देखिए 5 मिनट के बाद कुछ इस तरीके से इसकी कंसिस्टेंसी होगी। अब हम क्या करेंगे, गैस को ऑफ़ करके इसे ठंडा करेंगे। तब कम देखिए हमने इसे 1 घंटे के लिए ठंडा होने रखा था, ये अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें क्रीम ऐड करेंगे, जो हमने पूरा पैक लिया है वो हम इसमें ऐड करेंगे। क्रीम ऐड करने के बाद हम इसमें कंडेंस मिल्क या मिठाई मेड है वो ऐड करेंगे। हम इसे 2 पोर्शन में ऐड करेंगे, पहले हाफ़ ऐड करेंगे, मिक्स करेंगे, दोबारा हम हाफ़ ऐड करेंगे और मिक्स करेंगे। ये हमें पूरा 400 ग्राम के करीब है वो लेना है। क्रीम और कंडेंस मिल्क डालने के बाद हम इसे एक अच्छे से मिक्स देंगे, इसे अच्छे से मिक्स करके लेंगे। बहुत ही सिंपल तरीके से हमने पुडिंग बनाई है, आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। बहुत ईजी स्टेप्स है और बहुत ही लाजवाब बन के रेडी होता है। अब हम इसे क्या करेंगे, एक मिक्सी जार में ऐड करेंगे। हम इसे पोर्शन में ऐड करके इसे 1 से 2 बार इसे घुमा के लेंगे। हम इसे 1 से 2 बैच में मिक्सी ग्राइंडर में पीस लेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से पीसने के बाद इसका लुक है। बहुत ही मज़ेदार और इजी रेसिपी है। एक फ्लैटन ट्रे लेंगे और उसमें हमारा China grass cream pudding add करेंगे। हमारा China grass cream pudding बनके रेडी हो चुका है। बहुत ही ज़बरदस्त स्टेप्स है, बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, आप बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। बहुत ही सिंपल स्टेप्स में हमने बनाई है। आप चाहे तो इस पर डेकोरेशन के लिए नट्स ऐड कर सकते हैं। हमने यहाँ सैफरॉन ऐड किया है, बहुत ही अच्छा लुक है। ये ट्रे में डालने के बाद हम इसे 1 घंटे के लिए रेफ्रिजरेट करेंगे। सिर्फ 1 घंटे के लिए हम रेफ्रिजरेट करेंगे, फिर हम उसे नॉर्मल फ्रिज में रखेंगे। देखिए हमारा China grass cream pudding बन के रेडी हो चुका है। यह है इसका फाइनल लुक। बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही डिलीशियस बन के रेडी होता है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, आप इसे डेफिनेटली बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। बहुत ही सिंपल स्टेप्स है, आप इसे फॉलो करें और मुझे आपका फीडबैक ज़रूर शेयर करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.